जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने चैनल All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों ने CRPF paramedical staff के लिए जो है अब फॉर्म को अप्लाई किया हुआ है तो यहाँ पर आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का जो है फॉर्म की स्कैनिंग की प्रक्रिया जो है पूरी हो चुकी है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये होंगे, ये सोच रहे होंगे कि हमारा फॉर्म का स्कैनिंग से क्या मतलब है, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने जो फॉर्म को भेजा हुआ था तो उसका जो डाटा है, जितना भी आप लोगों का नाम, father name, date of birth, इन सारे डाटा को जो है कंप्यूटर पर अपलोड किया जाता है, ठीक है। तो जिसको बोलते हैं फॉर्म स्कैनिंग की प्रक्रिया, ठीक है। इस प्रक्रिया को पूरा कर चुका है और इसके प्रक्रिया को पूरा करके जो आप लोगों का फाइल है यह उसको दिल्ली हेडक्वार्टर भेज दिया गया, ठीक है, क्योंकि आप लोगों का वहीं से ही जो है Admit card के बारे में डिसीजन लिया जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। अभी भी यहाँ पर आप लोगों के पास जो है, है कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो लोग हमारी बातों का विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन आप लोगों को जितनी भी मैं आप लोगों को जानकारी देता हूँ इस चैनल पर, बिल्कुल सही सही जानकारी, सारी जानकारी आप लोगों को मिलती है। यदि आप लोग हम पर विश्वास नहीं करेंगे तो बाद में बहुत ही पछताएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो जानकारी आप लोगों को दी जा रहा हूँ मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों की फार्म की स्कैनिंग की प्रक्रिया पूरी हो चुकी। अब किन किन फार्मों की स्कैनिंग कंप्लीट हुई है मैं यह भी बता देना चाहता हूँ। एएसआई आप लोगों की जो है SI constable sorry head constable का आप लोग कंप्लीट हुआ है और इंस्पेक्टर का भी आप लोगों का कांस्टेबल का आप लोगों का फार्म जो है अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जिस पर अभी स्कैनिंग की प्रक्रिया जारी हुआ है, ठीक है। आप लोग कांस्टेबल की जो है स्कैनिंग की प्रक्रिया अभी चल रही है, लेकिन आप लोगों को SI, ASI, head constable और इंस्पेक्टर के पदों की स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है और इनका फार्म भेज भी दिया गया है, ठीक है। दिल्ली हेडक्वार्टर भेज भी दिया गया और वहां पर आप लोगों को पहुंच भी चुका है। अब उनके द्वारा जो है आप लोगों के जो है सेंटर कहाँ पर लगने वाले, कहाँ पर आप लोगों के जो है फिजिकल यहाँ पर आप लोगों को होने वाले, इसके बारे में वहाँ पर डिसीजन लिया जाएगा। उसके बाद ही जो है आप लोगों का Admit card के बारे में बताया जाएगा। जैसे ही कोई न्यू अपडेट आएगी सबसे पहले आप लोगों को हमारे इसी चैनल पर जानकारी दी जाएगी। लेकिन मैं आप लोगों को एक बात और बता देना चाहता हूँ, यदि आप लोगों का Admit card भी आएगा तो सबसे पहले जो है इन्हीं फार्मों का जो है Admit card आएगा, ठीक है। आप लोगों को स्कैनिंग की जो प्रक्रिया जो कंप्लीट हुई है जिस हिसाब से है इसी हिसाब से Admit card को भी रिलीज किया जाएगा। कांस्टेबल का आप लोगों को बाद में आप लोगों का Admit card आएगा, लेकिन सबसे पहले SI, ASI, head constable, inspector के पदों की पहले Admit card आएगी, उसके बाद ही जो है कांस्टेबल के पदों पर भर्ती जो है आप लोगों की जो है प्रक्रिया है उसको आगे बढ़ाया जाएगा।
एग्जाम तो फिलहाल सभी का जो है सेम होगा, ठीक है। यदि आप लोग मन में यह बात उठ रही होगी कि एग्जाम क्या लेट पास होगा, तो एग्जाम आप लोगों का सभी को सेम डेट होगा। जैसा कि आप लोगों को मैंने पहले पिछली video में भी बताया हुआ था कि आप लोगों का जो है एग्जाम है वो तीन मंथ के लिए जो है टाल दिया गया है। तो आप लोगों ने यदि वो वाली video अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक आप लोगों को video का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वहाँ पर मैंने पूरा कंप्लीटली एक video बनाया हुआ है जिसमें आप लोग बताओ क्या दिक्कत है, क्या कारण है जो कि आप लोगों का जो है यह एग्जाम डेट चेंज करना पड़ा है, ठीक है। तो उस video को भी आप लोग देख सकते हैं। आप लोगों को जितनी भी जानकारी दे रहा हूँ बिल्कुल हल्के मत लीजिएगा, मेरे बात की एक एक पॉइंट नोट करते चलिएगा। सारी जानकारी आप लोग एकदम रियल बताई जा रही है, तो आप लोग इस पर बिल्कुल भी जो है पूर्ण रूप से भी सीधा कह सकते हैं, विश्वास आप लोग हम पर कर सकते हैं। जो हमारे पुराने जो आए हैं व्यूवर्स आए हैं उन लोगों को मालूम है मैं किस प्रकार की जानकारी देता हूँ, सभी जानकारी जो है वो रियल जानकारी देता हूँ, ठीक है। यदि कोई मिस्टेक होती है तो मैं तुरंत जो है एक अलग video के द्वारा आप लोगों को सारी जानकारी प्रोवाइड करा देता हूँ। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग जो है हम पर पूर्ण रूप से विश्वास कर सकते हैं। मैं किसी अन्य यूट्यूबर की तरह नहीं हूँ जो कि व्यूज के लिए जो है आप लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दूँ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि video अच्छा लगा है तो video को लाइक कर देना। यदि चैनल पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आप लोगों को हमारे इस चैनल पर जो है CRPF पैरामेडिकल से संबंधित जितनी भी छोटी बड़ी अपडेट आती रहेगी सारी की सारी जानकारी आप लोगों को दर पल दर मिलता रहेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई video मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।